दोस्तों, कोविड-19 का test rapid diagnostic test kit में किस तरह किया जाता है वो इस वीडियो में मैंने प्रैक्टिकली दिखाया है, तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको नए वीडियो मिलते रहे और इसका नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट किट है, उसमें स्वैब आएगा, एक्सट्रैक्शन बफर आएगा, नोजल आएगा और कैसेट आएगा। ये चारों चीज़ आपको देखने को मिलेगी। ये है कैसेट और ये है एक्सट्रैक्शन बफर, ये है नोजल। अच्छी तरह देख लो, ये है नोजल और ये है स्वैब। अब हम कैसेट खोलेंगे, पैकेज में है तो उसे हम बाहर निकालेंगे। उस पर आप देख सकते हो कैसेट पे कोविड-19 एंटीजन लिखा है, कंट्रोल के लिए सी लिखा है और टेस्ट के लिए टी लिखा है। अब हम इसे लेबल करेंगे, 128 नंबर से लेबल किया है और साथ में जो एक्सट्रैक्शन बफर है उसे भी लेबल करेंगे 128 नंबर से। अब सैंपल कलेक्ट करेंगे। सैंपल कैसे कलेक्ट करना है वो और भी वीडियो मैंने अपलोड किए हैं। सैंपल कलेक्ट करने के बाद जो स्वैब है उस स्वैब को एक्सट्रैक्शन बफर के वायल में रखना है, अच्छी तरह मिक्स करना है, उंगली से दबा के अच्छी तरह मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद जब आप स्वैब को बाहर निकालते हैं तब वायल को दबा के रखना है, फ्रेश स्क्वीज करके रखना है और स्वैब को बाहर निकालना है। अब जो नोजल है उस नोजल से वायल को बंद कर देना है। अब जो कैसेट है उस कैसेट में जो हमने सैंपल अच्छी तरह मिक्स किया हुआ है वो सैंपल के 3 ड्रॉप डालना है। साइड में आप दूसरा वीडियो भी देख सकते हो, 100 नंबर से लेबल किया हुआ है। अगर पॉजिटिव आएगा तो टी के सामने रिजल्ट शो होगा और नेगेटिव आएगा तो सी, ओनली सी के सामने रिजल्ट शो होगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो 128 नंबर में नेगेटिव है और 170 नंबर में पॉजिटिव है।